हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हो सभी दोस्तों इस वीडियो में आज हम अक्षा कुमार सांती प्रिया की गुनिश उखराण में में आई सोगंध फिलम की कानों की स्टिम लोकिशन के बारे में बात करेंगे सोगंध फिलम का गाना और फिलम का दूसरा गाना इनकी स्टिम लोकिशन के बारे में बताएंगे सोगंध फिलम की गानों की स्टिम कहां कहां होती तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने वी लाइप टेक नमबर वन को सस्क्राइब ने किया प्लीज सस्क्राइब जरूर कर दें और साथ में फैल आइकन दबा दें लटेस्ट अपडिटिटिंग फीडियो फाने के लिए जी हां दोस्तों आप सभी को बता दो कि अक्षय कुमार को फिलम इंडेस्ट्री में आयो हुए 28 या 30 साल हो चुके अक्षय ने सोगंध फिलम से अपने केरियर की सुरुआलत एक्टर सांती प्रिया की साथ की थी अक्षय की सासा सांती प्रिया की यह फैली हिंदी फिलम थी इन हटा इस साल में अक्षय वोलिवूड की खिलाडी कुमार बन चुके हैं तो चलिए आपको सांती प्रिया और अक्षय कुमार की सौगंध फिलम की कानों की सुटिंग लॉकिशन बताते हैं किया गया था आप स्क्रिंशॉट के माद्यम से मैच कर लीजिए अब दोस्तो चलते हैं लैला को फूल जाएंगे इसी गाने की सेक्रिंड शुटिंग लोकेशन की तरफ दोस्तो आपने गाने का यह सिन देखा होगा जो मैंने आप सभी को स्क्रिंग पर देखा रख गया है द दोस्तो इस शुटिंग लोकेशन की बात करें तो दोस्तो यह सिन पांडे चेरी पैराडाइज भारत में इस शुट किया गया था आप स्क्रिंशॉट के माद्यम से मैच कर लीजिए अब दोस्तो चलते हैं फिलम के काने की थर्ड शुटिंग लोकेशन की तरफ दोस्तो आपने फिलम का यह काना सुना होगा तेरी पाहों में जीना है तेरी पाहों में मरना है दोस्तो इस काने का मैंने आप सभी को स्क्रिंशॉट दिखा रख गया है इस सिन की शुटिंग ल अब दोस्तों चलते हैं फ exclusion की तरफ दोस्तों आपने फिलम का यहें गाना सुना होगा तेरी पाहों वे जेना है तेरी पाहों में मलना है दोस्तों इस खाने का screen shot दिखा रखका है इस इनकी शिटिंग लोकिशन की बाद करें तो दोस्तो यह सीन सीजर लेंड में सूट किया गया था आप स्क्रिन सोट के माध्यम से मैच कर लीजिए दोस्तो आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो फसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले और आपने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ फैल आइकन जरूर दबाए दोस्तो धन्यवाद जय हिंद जय भारत